हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें Study IQ IAS हिंदी परिचर्चा होगी Fundamental Duties यानी मौली कर्तवियों के उपर ध्यान रखेगा छोटी सी क्लास होगी बहुत ही शांदार ट्रिक आपको बताए जाएगी कि हम अपनी Fundamental Duties को याद कैसे रखें ये ट्रिक आपको काम कहां पर आएगी पता होना चाहिए ना तो ध्यान रखेगा यदि UPSC या फिर किसी भी स्टेट PCS में कभी Fundamental Duties के उपर Deep Question पूछा गया पर एक्जेंपल आप लोगों से पूछ ले कि परियावरन संरक्षन का जो कर्तव्य है वो किस Fundamental कर्तव्य में है मतलब किस मौलिक कर्तव्य में है पहला दूसरा तीसरा चोथा तो वहाँ पे दिमाग हिल जाना है क्योंकि हमें मोटा मोटा ये तो पता है कि हाँ ठीक है हमारे Fundamental Duty ये है लेकिन जब आपसे Exact पूछ लिया जाए आपसे पूछ लिया जाए कि सामसिक संस्कृति के परिरक्षन की जो बात है वो किस Fundamental Duty में है तो वहाँ पे जो है दिमाग थोड़ा सा रुख जाएगा तो इसलिए आज एक ऐसी ट्रिक पे काम करेंगे जिसके बाद 11 के 11 Fundamental Duties आपके टिप्स पे हो जाएंगे ठीक है तो सबसे पहले एक Basic Introduction Fundamental Duties का ले लेते हैं कि क्या हमारे मूल समिधान में मोली कर्तव्यों का जिक्र था तो ध्यान रखेगा मूल समिधान में मोली कर्तव्यों नहीं दिये गए थे मौलिक कर्तव्यों को बाद में जोड़ा, basically 42 समिधान संचोधन दुआरा, 1976 में मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा, एक नया भाग हमने बनाया, भाग 4A और एक नया आर्टिकल 51A, 51A के तहत हमने 10 fundamental duties को शुरुआत में जोड़ा था, बाद में दोस्तों, 66 समिधान संचोधन दुआरा, हमने एक fundamental duty और जोड़ दिया, यानि वर्तमान समय में हमारे जो fundamental duties हैं, उनकी संख्या कितनी हैं, 11 हैं, अब यहां से कई तरीके के question बनते हैं, एक तो देदेगा क्या मूल समिधान में मौलिक कर्तव्यों का जिक्र है, तो ज 42 में समिधान संचोधन दुआरा, जुड़े, स्वन सिंग समीती की सिफारिशों के आधार पे, दूसरा, वर्तमान में कितने fundamental duty हैं, तो 11 हैं, पहले 42 में के दुआरा 10 जुड़े, और 86 में समिधान संचोधन के दुआरा हमने 11 मौलिक कर्तव्यों जोड़ दिया, ध्यान राष्ट्र ध्वज का सम्मान है, राष्ट्र गीत का सम्मान है, ठीक है, ध्यान रखेगा, अगला मुद्दा बस 2-3 बाते और ध्यान रखने की है, कि भई, यह जो मौलिक कर्तव्यों का विचार है, यह कहां से आया है यह विचार, किस देश से हमने ग्रहन किया, यह जब स तो आप देखते हों, तो आप देखते हों कि हमारे समिधान की बहुत सारी विशेष्टाएं हमने अलग-अलग देशों से ली है, उसी तरीके से जो मौलिक कर्तव्यों का विचार है, यह हमने USSR के समिधान से लिया था, ध्यान रखेगा, इसके साथ यदि हम देखें, मूल क duties के सिध्धान को नहीं अपनाया गया है, ध्यान रखेगा, लेकिन हम यदि भारत की बात करें, तो भारत में हमने बाद में अपना दिया, स्वन सिंह समेती की recommendation पे, ध्यान रखेगा, स्वन सिंह समेती की, सिर्फ जो गठन किया था, तदकालीन सरकार ने, और इन सिं तो हमारी सरकार के दुआरा सारी रिकमेंडेशन को नहीं माना क्योंकि इन स्वाण सिंग समीती ने कुछ अन्य अधिकारों की कर्तव्यों की भी बात की थी जैसे कर देने का अधिकार को शामिल करने की बात की थी मतदान देने के कर्तव्य को शामिल करने की बात की थी लेकिन ह हमारी सरकार ने इनके सारे recommendations को नहीं माना और हाला कि बहुत सारे recommendations को माना 10 मौलिक करतव्य जोड़े और इनको दंडनिये नहीं बनाया ठीक है तो ये तो एक प्रिष्ट भूमी हो गई यहां से भी आपके question बनते हैं, अच्छे खासे question बनते हैं, ध्यान रखेगा अब हम बात कर लेते हैं कौन-कौन से fundamental duties हैं हमारे कैसे हम उनको याद करें, 11 fundamental duty हैं तो हम इसको कैसे trick से याद करेंगे, जैसे देखो 51A, ठीक, इस 51A में 11 करतव्य हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा क्या इनको हम ऐसे लिख सकते हैं, एक को A लिख दे, B को, दो को B लिख दे इसको C लिख दे, चोथे करतव्य को D लिख दे, पांच वे को E लिख दे इसको F लिख दे, इसको G लिख दे, इसको H लिख दे, इसको I लिख दे, इसको K लिख दे और इसको K लिख दे Simple सी बात है ABCD यानि हम एक दो तीन करके ABCD के माध्यम से इनको पढ़ने का प्रयास करेंगे अब आईए पहला fundamental duty ये कहता है समिधान का पालन करें और उसके आदर्शों, यानि समिधान के आदर्शों, संस्थाओं, राष्टद्वज और राष्ट्रगान का पालन करें यानि राश्ट्रगान की बात किसमें है भाई राश्ट्रगान की बात है पहले मौलिक कर्तव्य में यानि 51 ए में यानि पहला मौलिक कर्तव्य किसकी बात करता है एंथम की बात कर रहा है एंथम की बात कर रहा है तो ए से क्या बन गया एंथम ठीक है तो पहला मौलिक कर्तव् दूसरा मौलिक करतवय क्या कहता है स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रिय आंदोलन को प्रेडित करने वाले उच आदर्शों को हरिदे में सजोएं रखे और उसका पालन करें अब आप बताईए राष्ट्रिय आंदोलन यहीं थोड़ा भोती तिहास आपने पढ़ा हो तो राष्ट्रिय आंदोलन में सबसे ज़ादा महत्रफोन घुमे का किस की बापू की और जो दूसरे जिनको बापू की विचारधारा से ज़ादा लगाओ नहीं है वो भगत सिंग क की विचारधारा में विश्वास रखते हैं आप किसी भी लिंक से याद कर सकते हो बीफोर बापू और भगत सिंग यानि दूसरा मौली करतव्य क्या आप कहता है राष्ट्रिय आंदोलन को प्रेरित करने वाले जो आदर्श थे उनको हृदय में सजोय रफने की बात करता ह है 51AB यानि दूसरा फंडमेंटल ड्यूटी याद रहेगा इस ट्रिक से ठीक है तीसरी ट्रिक है मतलब तीसरा फंडमेंटल ड्यूटी है भारत की संप्रभूता एकता अखंडता की रक्षा करें और उसे अक्षुन बनाए रखें रक्षा करने की बात C में भी है और D में भ होता है लेकिन आप लिंक लगाना है ना हमको तो ट्रिक याद करनी है तो C से संप्रभूता लब कहने में संप्रभूता है ना संप्रभूता की बात किसमें है यानि 51A C में यानि तीसरे फंडमेंटल ड्यूटी में बात है भारत की संप्रभूता एकता खंडता की रक्षा क तो तीसरा fundamental duty है ये fourth fundamental duty है यहाँ पर सीधा है देश की रक्षा करें और आहवान किये जाने पर राश्टर की सेवा करें तो देश की रक्षा करें मतलब क्या? defense यानि 51AD यानि fourth fundamental duty हो जाएगा defense का यानि किस की बात हो रही है? देश की रक्षा करने की बात हो रही ठीक है? अब आते हैं पांच में fundamental duty पे भारत के सभी लोगों में समरस्ता समान भरातुरित्व की भावना का निर्मान करें धर्म भाशा, प्रदेश या वर्ग पराधारित जो भेद भाव है उनसे परे हो यह जो हमारी भावना है और उन सभी प्रथाओं का त्याग करें जो महिलाओं के सम्मान के विरुद हो यानि E होना चाहिए E से आप equality यानि समान भरातुरित्व की भावना समरस्ता तो आप 51 A E यानि 51 A पांचवा fundamental duty किसकी बात कर रहा है? समरस्ता और समान भरातृरित्व की बात कर रहा है ऐसी प्रथाओं के खतम होने की बात कर रहा है जो महिलाओं के कल्यान के विरुद है ठीक है? सम्मान के विरुद है तो 51 A E समरस्ता समान भरातृरित्व की बात है तो पांच fundamental duty याद हुए जहान रखेगा A क्या था? एंथम की बात है B क्या था? राष्ट्रय अंदोलन की बात है बापु के राष्ट्रय अंदोलन की C क्या है? सम्प्रभुता की रक्षा D क्या है? देश की डिफेंस देश की रक्षा E क्या है? समरस्ता और समान भरातृरित्व अब हम बात करते हैं छटे fundamental duty की, छटा fundamental duty कहता है हमारी सामसिक संस्कृति की गोरवशाली परंपरा का महत्व समझें और उसका रक्षन करें, परिरक्षन करें, सामसिक संस्कृति को इंगलिश में बोलते हैं composite culture, ठान रखेगा composite culture, लेकिन हमें link याद करना है 51AF, इसे हम fancy culture भी सकते हैं, मतलब link याद करने के लिए कि भई fancy culture के संरक्षन की बात किस में है, सामसिक संस्कृति के संरक्षन की बात किस में है, तो छटे fundamental duty में इसकी बात की गई, ठीक है, ध्यान रखेगा, अगली बात आ जाती है, सात्मा मौलिक करतव्य, जिसमें प्राकृतिक परियावर तो भई जी, यानि ग्रीनरी, फिफ्टीवन ए, सोरी, फिफ्टीवन ए जी, यानि सात्मा fundamental duty ग्रीनरी से संबंदित है, यानि इसमें परियावरन की बात है, सिंपल सा लोजिक है, ठीक है जी, हमें साथ तक याद हो गए, अब हम आते हैं आठ्वे पे, आठ्वा कह रहा है, वैज्यानिक द्रिष्टिकोण, मानववाद, ज्यानारजन, तथा सुधार की भावना का विकास करें, यानि हमें बात करनी है, फिफ्टीवन ए, एच की, एच, हुमेनिटी से याद रखिएगा, मानववाद, हुमेनिज्म, ठीक है, हुमेनिटी, की बात किस में है, बात की बात, आपसे अगर यही लाइन दे दे, कि वैज्यानिक द्रिष्टिकोण, मानववाद, और ज्यानरजन, तथा सुधार की भावना का विकास करें, ये कौन सा फंडमेंटल ड्यूटी है, तो ये कौन सा फंडमेंटल ड्यूटी है, साफतोर पे हमें नजर आ रहा है कि ये सात्मा फंडमेंटल ड्यूटी है, ध्यान रखते हैं, सोरी, ये छटा हो गया, सात्मा हो गया, ये आठमा, यानि आप कैसे इसको कैलकुलेट करोगे, A, B, C, D, E, F, G, H, यानि ह कौन सा फंडमेंटल ड्यूटी है, तो आठमा मॉलिक करतव्य है, हिमेनिटी यानि मान सारजनिक संपत्ती के संडरक्षन की बात किसमे है, 51A, आई में है, यानि नोवा फंडमेंटल ड्यूटी है, अब है दसमा फंडमेंटल ड्यूटी, आई के बात क्या आता है, यानि दसमा क्या कहा गया है, व्यक्ति गत और सामूहिक गती विधीयों के सभी छेत्रों में उत प्लब्धियों की नई उचाईयों को छूले यानि व्यक्तिगत और सामुहिक गतिविधियों के आधार पे ही हमें विकास करना है तो सामुहिक गतिविधियां जे से जोईंट जोभी जोईंट वेंचर है जोभी जोईंट वर्क है यानि 51 A J ये कौन सा दसवा मौलिक करतव्य हो गया और 11 मौलिक करतव्य हो गया 6-14 वर्ष तक के उम्र के जो बच्चे है प्रतेक मातापिता और प्रतेक अभी भावक का करतव्य होगा उनकी शिक्षा प्रदान करने का तो जो 51 A K यानि K से आप करतव्य से ही याद रखिएगा करतव्य है किसका मातापिता का करतव्य ह अभी भावकों का करतव्य है तो ये ग्यारमा fundamental duty हो गया तो इस तरीके से आपके 11 के 11 fundamental duty बिल्कुल आसानी से याद हो जाएंगे यदि एक दो बार practice कर लोगे तो कभी भूलोगे नहीं इनको ध्यान रखना शुरू से देख लेते हैं एंथम यानि पहला करतव्य है बापू यानि राष्ट्रियां दोलन दूसरा करतव्य है संप्रभुता सी यानि तीसरा करतव्य है देश की रक्षा डिफेंस यानि चोथा करतव्य है उसके बाद डिफेंस के बाद आ जाता है डी के ब fundamental duty हो गया F से याद रखना है जहां पर बेसिकली परियावरण की बात है greenery G की बात है तो साथमा fundamental duty हो गया humanity की बात आ जाएगी आठमा fundamental duty हो जाएगा सारजुनिक संपत्ति I income की बात हो गी वो यह हो जाएगा क्या नाम है 51 AI हो जाएगा उसके बाद J जहां पर भी point गतिविधिया है तो 51 AI जे यानि दस्वा fundamental duty और लास्ट में आपका करतव्य है माता पिता का तो यह आपका 11 fundamental duty इस तरीके से आप सारे के सारे fundamental duties को exam hall में recall कर पाएंगे ठीक है कुछ कुछ किसी की ऐसी tricks होती है जो हमें पढ़ लेनी चाहिए याद कर लेनी चाहिए क्योंकि कई बार ऐसा question आ जाते है कि हम exam hall में अच्छे से recall नहीं कर पाते लेकिन यदि कुछ कुछ tricks हमारे पास हो और यह ऐसी trick है इसमें अलग-अलग गुना भाग करके कुछ ऐसा trick नहीं बनाया गया है बिल्कुल वर्ड से निकली हुई tricks है जो बहुत आसानी से आपको याद रहेंगी ध्यान रखेगा इसके साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दू ग्यारा से स्टेंबर से नया P2I batch शुरू हो रहा है study IQIS हिंदी पे पी प्रिलिम स्वेंस इंटर्व्यू तीनों लेवल की preparation इस batch में कराए जाएगी 13-14 महीने में complete syllabus इसके साथ ही ध्यान रखेगा जो भी आपका daily answer writing है weekly test series है दो साल तक आप live classes मतलब दो साल तक आप कितनी भी बार classes दे दिये जाते हैं यदि आप एक विवस्थित तरीके से dedicated तरीके से 13-14 महीने में पूरा syllabus complete करना चाहते हैं तो निश्चित तोर पे इस बैस से जुड़ें यदि आप इस बैस से जुड़ना चाहते हैं तो code use करना है LD live LD live code के साथ ये complete batch आपको मात्र 3999 में मिल जाएगा ध्यान पीडिएफ के लिए आपको जाना है ललीत दहिया अकैडमी टेलिग्राम चैनल पे मेरी सारी classes के link timing notification त्यामी पीडिएफ यहीं मिलेंगी ललीत दहिया अकैडमी ठीक है यहाँ पे ललीत दहिया अकैडमी है मतलब सेम नाम से है ये टेलीग्राम और facebook पेज़ भी आप मुझ स से जुड़ सकते हैं अगर admission लेना है तो LD live code का याद रखिएगा description box में link दिया है वहां जाकि आप admission ले सकते हैं आशा करती हूँ आपको ये trick अच्छी लगी होगी समझ में आया होगा याद हुआ होगा दो तीन बार revise कर लोगे तो बिल्कुल याद हो जाएगा अगर आपको class अच्छी लगी है तो class को like जरूर करें जितना ज्यादा शेयर कर सकते हैं उतना ज्यादा शेयर करें चैनल पे दिन नए हैं तो subscribe करें और comment जरूर करें आपके comment बहुत motivate करते हैं और ज्यादा मेहनत करने के लिए आप लोगों के लिए बाकी पढ़ते रहे स्वस्त रहे मस्त रहे जय हिंद जय भारत all the best